Hello friends, क्या आपके फोन में Google Assistant On है? आप कुछ भी बोलते तो Automatic कोई भी चीज On हो जा रहा है या फिर Google Assistant Automatic On हो जा रहा है आप उसे बंद करना चाहरें और आपको नहीं पता है कि Google Assistant को अपने फोन में बंद कैसे किया जाता है तो दोस्तो हाज आप इस video को वपने स्किल शुरू से लेकर रिलास तक देखेंगा, तो चले फ्रेंज इस video को स्टार्ट करते हैं। Friends चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सबस्काइब करें BEL आइकन को दबाे और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो friends, Google Assistant को बंद करने के लिए, सबसे पहले तो आपको अपने फोन में Google App को ओपें कर लेना है तो दूस्तों सबके तो आपको क्या करना गूगल एप को ओपें कर लेना है उसके बाद दोस्तो सबसे उपर यहाँ पर रायर साइट कोर्नर में आपको एक profile का option मिल जाएगा तो दोस्तो आपको simply क्या करना है इसी profile वाल option पर क्लिक कर देना है दोस्तो जैसे आप profile वाल option पर क्लिक करेंगे तो यहाँ देखें काफी सार option है दोंस्तो यहां पिनिचे मैं आपको setting का option मिल जाएगा तोस्त आपको simple इस plan जा में परो tem पे कलिक कर देडा है जैसे आपसे ए apenas पर करें कुछ परकार का जाएगा सबसू far here a new word Ñश además को दिख जाएगा आपको simple इस sharks on the passer longer dish या थ्वेव मेंख चैजगा आपको ने थोधे वेड करेंगे तो उस्तों आपके सामने की परकार का जो है इंटरफेस आजाएगा आप दोस्तें यहां पाइब लिखा रहा रहा है आपटल्य इस पर किलिक कर दो कर के आपके ओड़ा उस्फा बंद कर देंगे तो गूगल असीस्टेंट जो है नहीं होने वाला है तो फ्रेंज उम्मित करता हूं कि आपको समझ में आ गया है कि गूगल असिस्टेंट को बंद कैसे कर सकते हैं